नमस्कार, आज कक्षा 10 एक्सरसाइज 3.3 कोशे नम्बर 1 का छठा बाग हम कर रहे हैं हमारे पास है 3x बटा 2 माइनस 5y बटा 3 बराबर है माइनस 2 और x बटा 3 प्लस y बटा 2 बराबर है 13 बटा 6 सबसे पहला काम हम क्या करेंगे इन दोनों समय करने को पहले थोड़ा थोड़ा हल करेंगे किस प्रकार से चर्ण पर बटा इजे देखे हैं हम सबसे पहले यहां 3 और 2 का लोगा लोगा थैए तो वह आ जाएगा 6 चे को दो से भाग करेंगे जो उत्तर आएगा उसको तीन से गुना करेंगे देखे चे को दो से भाग किया तीन को उपर तीन से गुना किया नौ तीन गिया नो एक्स माइनस इसी प्रकार से चे को तीन से भाग करेंगे चे को तीन से भाग करके आया दो उस दो को ऊपर 5 से गुना किया तो बना ह yapt 10 तो 9x-10y बडाबर माइनस 2 अगले step में 9x माइनस 10y बडाबर 6 इधर इसके साथ भाग हो रहा है उधर जाएगा तो माइनस 2 के साथ गुना हो जाएगा तो माइनस 2 गुना 6 हो जाएगा माइनस 12 ऐसा ही हम किस समिकरन के साथ भी करेंगे 3 और 2 का हम लगुत्तम लेंगे तो वो आएगा 6 नीचे वाले से भाग, उपर वाले से गुना 6 को 3 से भाग करेंगे तो हमार पस आएगा 2 2 गुना x होगा 2x, बीज में है प्लस का निशान तो प्लस 6 को 2 से भाग करेंगे 6 को 2 से भाग करके आएगा 3 3 को उपर Y से गुणा करेंगे तो हमारे पर सा जाएगा 3 Y ब्रापर यहाँ पर है 13 बड़ा 6 अगले स्टेप में ये 6 इस मज़े 6 से कर जाएगा ये भी 6 से भाग हो रहा है अगले step में उपर जाके गुना होगा तो 6 से 6 कर जाएगा तो हमने यहीं पर इसको काट दिया है यह काटने के बाद हमारे पास जो समीकरन बची वो बची 2x प्लस 3y बरापर है 13 जैसा कि हम पहले कोशन्स में करते आए मैं इस equation को थोड़ा सा तोड़ रहा हूँ तोड़ कैसे रहा हूँ यह है माइनस 12 माइनस 10 इदर 10y के साथ गुना हो रहा है उदर जाएगा तो प्लस हो जाएगा अगले स्टेप में x प्रापर माइनस 12 प्लस 10y नो इदर x के साथ गुना हो रहा है जब यह उदर जाएगा तो भाग हो जाएगा इसे हम मानते हैं equation number 3 यह है हमारी equation 1 और यह है हमारी equation number 2 अब जैसा कि पिछले कोशन्स में भी करते रहे हम यहां क्या करेंगे यह जो x की हमने value निकाली है यह जो x की हमने value निकाली है इसे हम क्यूपी 1 को solve करके निकाली है तो इसे equation number 2 में डाल देंगे x की जगा पर तो देखें क्या बन गया हमारी का 2 यह 2x था 2 into x की जगा यह सारी value माइनस 12 प्लस 10y बटा 9 आगे है प्लस 3y बराबर 13 अब हम इस समिकरन को हल करेंगे आईए देखें दो से जब माइनस 12 गुना होगा तो यह बन जाएगा माइनस 24 प्लस दो से यह दस गुना होगा तो यह बन जाएगा 20y बटा 9 प्लस 3y बराबर 13 अगले स्टेप में 3y के नीचे कुछ नहीं है तो एक 9 और एक का लगुत्तम नेगे तो वह आजाएगा 9 अब नीचे वाले से बाग उपर वाले से गुना नो को 9 से बाग किया एक एक को जो उपर इस से गुना करेंगे तो यह रखम ऐसी ही आजाएगी माइनस 24 प्लस 20y आगे प्लस का निचान है तो प्लस 9 को एक से भाग किया 9 9 को उपर 3y से गुना कर दिया 9 दिये 27y बराबर 13 अगले स्टेप में देखेंगे बच्चो ध्यान से 13 9 इदर इसके साथ फाग हो रहा जब यह उदर जाएगा तो क्या हो जाएगा गुना हो जाएगा और यहां पर हमारे पास बच गया माइनस 24 प्लस 20y प्लस 27y 20 प्लस 27 होता है 47 तो मारे पास आगया 47y 9 इदर से उदर जा चुका है अगले स्टेप में लेखे 13 ना है 117 यह है 47y यह है माइनस 24 जब यह उदर जाएगा तो क्या हो जाएगा प्लस 24 हो जाएगा तो यह आगया 47y बराबर 7 4 11 हासलाया 1 11 और 12 और 12 14 तो वाई कितना आ जाएगा 147 इदर भाग भूना हो रहा है तो उदर जाके हो जाएगा भाग अब यदि 147 को और 47 देखें तो मैं 47 का यदि पहाड़ा देखो तीन पर तो साथ यह एक की सांसलाया दो चार दिये बार और दो चोड़ा तो 47 दिया 141 होता है इसका मतला यह जो 47 है यह 141 को तीन पर काड़ देगा जिसे कि यह हमारे पास y का मान कितना आ गया तीन अब हम क्या करेंगे पुट वैल्यू ओफ वाई इन इक्वेशन 3 उक्वेशन 3 कहा है यह रेली इक्वेशन 3 एक्वेशन 3 एक्वेशन 3 ग्राफर मैनस 12 प्रस 10 यहां य का मान 3 रखने से हमें एक्वेशन 3 लिखेंगा ठीक है बच्चो तो आईए देखते हैं X बराबर यह है माइनस बारा प्लस दस Y बटा नो माइनस बारा प्लस दस Y Y की जगा अभी हमें Y कमान निकाला है 3 बटा नीचे है 9 इसे हल करते हैं तो माइनस बारा प्लस 10 तिया 30 बटा नो प्लस माइनस माइनस 30 में से बारा नीचाल है 18 साइन बड़ी रखम का बड़ी रखम है 30 उसके साथ निशान है प्लस का तो 18 होगा प्लस का बटा नो और 9 से 18 कट जाएगा 2 पर इसका मतलब क्या हुआ कि हमारे पास X का मान कितना आ गया 2 X का मान कितना आ गया 2 तो हमें इस कोशन में X और Y का मान निकालना था इक् enseñ को हल करने के लिए X का मान अभी हमने निकाला है 2 और Y का मान हमने अभी निकाला था 3 तो X प्रकपर 2 और Y प्रकपर 3 यह हमारे पास विजुब कुअपर समिकरत के इसका हल आ गया है तो कई बच्चे ये बटा के रकम देखकर ही डर जाते हैं कि ये तो बड़ी मुश्किल रकम है और आपने देखा कि हमने ज्यादा मुश्किल नहीं था स्टेप पर स्टेप हम इसको सॉल्व करते हैं और ये प्रेशन आगे से आगे से हल होता गया आशा करता हूं आपको ये वीडियो समझाया होगा यदि समझाया हमारे इस वीडियो को बच्चो लाइक जरूर करिएगा यदि आपको किसी स्टेप से नहीं समझाता तो आप झाल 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 झाल